Hello friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब सही होंगे। मैं भी किराज स्वागत करता हूं दोस्तों आप सभी का अपने चैनल CBS Tube में, जहां पे आप लोगों के लिए स्पेशल सीरीज लाई जाती है AIRFORCE, NAVY और SSC स्पेशल के लिए, जिसमें हम वही क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं या वही IDIOMS को डिस्कस कराया जाता है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों आप सभी इसे देखना ना भूलिएगा और अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है दोस्तों। जैसा कि आप यहाँ से देख सकते हैं, ये मेरी टेलीग्राम चैनल्स की लिंक दी हुई है यहाँ पे भी, और ऐसे इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, जहाँ से आपको जाके जुड़ जाना है। अगर आज आप जुड़ते हैं जहाँ पे GROUP D और NTPC के लिए एक MOCK TEST कराया जाएगा आज, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि आप कौन से ग्रुप को ऐड कीजिएगा तो आपको क्या एडवांटेज मिलने वाली है, ये दिया हुआ है। तो अगर आप जो वहाँ पे लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में GROUP D और NTPC वाले ग्रुप को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आज वहाँ पे आपको free of cost mock test कराया जाएगा, जो कि मंडे और सैटरडे को कराया जाता है, तो आप वहाँ से जुड़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और बाकी जो बचे हुए दिन हैं उस दिन अलग-अलग सब्जेक्ट के MOCK TEST कराई जाती है, तो आप ज़रूर जुड़ें। अब चलिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरी चैनल हुई, आपको करना क्या है तो सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है वीडियो को और शेयर ज़रूर करना है। जैसा कि फ्रेंड्स आप फर्स्ट यहाँ से IDIOMS देख सकते हैं, लिखा हुआ है टू ड्रिंक अ फिश, ये लिखा हुआ है to drink a fish. Friends इसका मीनिंग ये होता है कि टू ड्रिंक अ फिश, इसका अगर मीनिंग बतलाया जाए तो अलग मीनिंग में आता है, जैसे शराबी होना, पियक्कड़ होना। जैसे फिश जो होता है वो हमेशा पानी में ही रहता है, तो ड्रिंक करता हुआ ही होगा, तो उसी को बोला गया टू ड्रिंक अ फिश। तो इसका अर्थ हो जाता है फ्रेंड्स पियक्कड़ होना, और इसकी राइट आंसर जो होगी टू बी ड्रंकैड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। सेकेंड वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो IDIOMS है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप दूसरा IDIOMS लिखा हुआ है कि to fight the bitter end, ये लिखा हुआ है to fight the bitter end. तो फ्रेंड्स इसका मीनिंग होता है कि बिना परिणाम के लड़ाई जारी रखना। आप लड़ाई तो कर रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं, लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं आने वाला है, उसका कोई परिणाम नहीं आया है, तो उसको क्या बोला जाएगा। तो फ्रेंड्स इसकी राइट आंसर ENGLISH में हो जाएगी, आप यहाँ से देख सकते हैं लिखा हुआ है कि to carry on contest regardless of consequence, बिना परिणाम की जो आपकी लड़ाई है वह जारी है, तो उसी को बोला जाएगा to fight the bitter end, to carry on contest regardless of consequence, इसकी राइट आंसर हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे कि नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ से लिखा हुआ है a red letter day, a red letter day. तो फ्रेंड्स इसका मीनिंग होता है एक महत्वपूर्ण दिन, अ रेड लेटर डे, तो एन इम्पॉर्टेंट डे जो होगी इसकी राइट आंसर हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला क्या दिया हुआ है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लिखा हुआ है टू मेक द ग्रेड, ये लिखा हुआ है कि टू मेक द ग्रेड। तो फ्रेंड्स इसका मीनिंग होता है जैसे ग्रेड देना किसी को, मतलब सफल हो गया वो व्यक्ति। टू मेक द ग्रेड उसका अर्थ होता है सफल होना। तो to come out the successful इसकी राइट आंसर हो जाएगी। To come out the successful जो है इसकी राइट आंसर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट वो IDIOMS की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला इडियम क्या दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि to be up and doing, to be up and doing ये लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स इसका अर्थ होता है किसी काम में व्यस्त होना या परिश्रमी होना। To be up and doing का अर्थ होता है किसी काम में व्यस्त होना। तो इसकी राइट आंसर जो हो जाएगी टू बी एक्टिवली एंगेज्ड, इसकी राइट आंसर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला वर्ड क्या दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं लिखा हुआ है कि to set eye to eye with, to set eye to eye with, इसका अर्थ होता है कि सहमत होना, आंख में आंख मिलाना, सहमत होना, इसका मीनिंग हो जाएगा to set eye to eye with. तो इसका आंसर जो होगा टू एग्री हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला वर्ड जो इडियम है क्या दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स लिखा हुआ है कि अ जॉन्डिस्ड आई, ए जॉन्डिस्ड आई लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स इसका अर्थ होता है कि पक्षपात करना, किसी की पक्ष में जाना, ये पक्षपात होता है। तो इसका राइट आंसर जो होगा प्रज्यूडिक हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, प्रज्यूडिक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आप वर्ड यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, लिखा हुआ है to see red, to see red इसका अर्थ होता है दोष ढूंढना। टू सी रेड का अर्थ हो जाएगा दोष ढूंढना। फ्रेंड्स बहुत सारा मीनिंग हो सकता है, तो इसकी मीनिंग जो होगी टू सी रेड का अर्थ हो जाएगा दोष ढूंढना और इसकी राइट आंसर जो हो जाएगी वह होगी टू फाइंड फॉल्ट विथ। इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी दोस्तों, तो टू फाइंड फॉल्ट विथ जो है इसकी राइट आंसर हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूं कि फ्रेंड्स आपको समझ में आ रहा होगा और यही सारे आपके अगर आप मॉक टेस्ट लगाते हैं तो यही सारा आपको वर्ड मिलता है वहाँ पे। फ्रेंड्स लिखा हुआ है कि to push somebody to the wall, to push somebody to the wall, किसी को वाल में ढकेलना या वाल की तरफ ढकेलना, तो इसका अर्थ होता है टू डिफीट, हराना, इसका मीनिंग हो जाएगा। To push somebody to the wall इसका अर्थ होता है हराना किसी को। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ से देख सकते हैं लिखा हुआ है to be in two minds, to be in two minds इसका अर्थ हुआ कि आप दो बातों को सोच रहे हैं कि करें ना करें, करें या ना करें, मतलब दुविधा में आप पड़ गए हैं तो उसको बोला जाता है टू बी अनसर्टेन। आप अनिश्चित हो गए कि क्या करें क्या ना करें, उसी को बोला जाता है to be in two minds. तो टू बी अनसर्टेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। तो जो लोग भी लास्ट तक देखें उनको तहे दिल से धन्यवाद। चैनल्स को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और एक लाइक दोस्तों जरूर कीजिएगा। अनलाइक करते हैं वो अलग की बात है, लेकिन लाइक कीजिए महाराज लोग, क्योंकि आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाकर लाई जाती है, तो अनलाइक फिर क्यों करते हैं। जय हिंद, जय भारत।